हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और यह है साप्ताहिक राशिफल। कमिंग वीक का राशिफल शुरू करने से पहले आप सब लोगों को बताना चाहती हूं कि मैंने गिव अवे रखा हुआ है और ये give away last two three week से ऑन है और दिसंबर एंड तक रहेगा। तो जिन भी लोगों ने मिस किया है या जो भी लोग पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपको दो तीन बहुत ही इजी स्टेप्स मिलेंगे जिनको फॉलो करके आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और गिव अवे में हमारे पास बहुत ही beautiful highly energise crystal bracelets हैं। एंड येस, जो भी लास्ट वीक के विनर्स हैं, I hope कि आप लोगों को आपका गिफ्ट मिल गया है और नीचे कमेंट सेक्शन पे हमें ज़रूर बताएं कि आपको गिफ्ट कैसा लगा, आपको मिला कि नहीं मिला, और अगर आप पिक्चर क्लिक करके हमें देते हैं तो और अच्छा लगेगा। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये थर्टीएथ नवंबर से लेकर फिफ्थ दिसंबर तक की आपकी टारो रीडिंग्स हैं और टारो प्रेडिक्शंस हैं। तो वर्गोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो यहाँ पे इन जनरल के लिए कार्ड है अननोन टेरिटरी, प्रोफेशनल लाइफ के लिए कार्ड है patience and planning, personal life के लिए कार्ड है इनोसेंस एंड लकी कलर आप लोगों के लिए है indigo, that is third eye chakra. तो वर्गोज देखिए यहाँ पे इन जनरल के लिए अननोन टेरिटरी का कार्ड मुझे कहता है कि हो सकता है इस वीक कुछ चीज़ों को लेके आप थोड़ा सा लॉस्ट महसूस करें। आपको ऐसा लगे कि भाई जो आप चाहते थे ना वो तो हो नहीं रहा और आप पता नहीं कहाँ हैं, क्या कर रहे हैं। तो देखिए ये कार्ड हमें कहता है you are exactly where you need to be. और मैंने हमेशा कहा है वर्गोस कि हम एक लिमिट तक देख सकते हैं लेकिन यूनिवर्स बहुत आगे तक देख सकता है। तो इस वीक अगर चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं या जो आप चाहते थे वो नहीं हो रहा, कुछ और ही हो रहा है, तो उसको डिवाइन का प्लान समझ के उसको ट्रस्ट करके you know आगे बढ़ते जाएं और परेशान ना हों, क्योंकि डिवाइन का ये प्लान प्लान है आपके लिए। डिवाइन के हिसाब से ये ही आपके लिए अच्छा है, इसीलिए आपके साथ ऐसा हो रहा है। तो अगेन मैं कहूँगी कि जो चीज़ आपके हिसाब से नहीं हो रही शायद उसमें बहुत ही कोई भलाई है, और जो चीज़ आपके साथ हो रही है शायद इसमें you know बहुत कुछ अच्छा आपके लिए होगा आगे जाके। और प्रोफेशनल लाइफ के लिए यहाँ पे पेशेंस एंड प्लानिंग का कार्ड है। ये कार्ड मुझे कहता है कि अपनी प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड थोड़ा सा आप पॉज लेना चाहते हैं, चीज़ों को समझना चाहते हैं, हो सकता है किसी तरीके की प्लानिंग करना चाहते हैं आगे बढ़ने से पहले। आप इम्पल्सिव नहीं होना चाहते, आप जल्दबाजी में कोई भी काम नहीं करना चाहते। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि लिटरली आपको कोई डिसीजन लेना है, कोई चॉइस करनी है और आप अपने आप को क्रॉस रोड्स पे पा रहे हैं कि भाई इधर से आप क्या डायरेक्शन लें, आप किस तरफ को जाएं, आपको क्या करना चाहिए। तो अगेन मैं बोलूँगी कि प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड एक पैसिव सी एनर्जीज दिख रही हैं जहाँ पे आप सब्र से काम लेना चाहते हैं, बहुत ही सोच समझ के आप डिसीजन या चॉइस करना चाहते हैं और शायद ये बहुत इंपॉर्टेंट भी होता है वर्गोज़। बहुत अच्छी बात है कि आप ऐसे कर रहे हैं। जो लोग नहीं कर रहे हैं उनके लिए मैसेज है कि थोड़ा सा सब्र रखें, थोड़ी सी पेशेंस रखें, जल्दबाजी में कुछ भी ना करें, जो भी काम करें अच्छे से प्लान करके करें। और पर्सनल लाइफ के लिए हमारे पास कार्ड है इनोसेंस, और ये कार्ड हमें कहता है कि हो सकता है इस वीक ऐसी सिचुएशंस हो, ऐसे सर्कमस्टांसेस हों जहाँ पे आपको थोड़ा सा डिप्लोमेटिकली चलने की ज़रूरत है, थोड़ा सा चीज़ों को मैनिपुलेट करने की ज़रूरत है। और इनोसेंस का कार्ड कहीं बहुत ही क्लियर मैसेज है आप लोगों के लिए वर्गोस कि आप चीज़ों को जितना सिंपल रखेंगे उतना ही आपके लिए आसानी रहेगी। जितना आप इनोसेंटली हर चीज़ को डील करेंगे, जितना आप चीज़ों को you know manipulate नहीं करेंगे, डिप्लोमेटिकली नहीं चलेंगे, उतना ही लॉन्ग रन में आपके लिए अच्छा रहेगा। तो इस वीक अगेन मैं कहूँगी अपनी इनोसेंस के साथ किसी भी तरीके का कॉम्प्रोमाइज़ ना करें। हो सकता है मैनिपुलेशन या डिप्लोमेटिकली चलना टेम्परेरीली आपको किसी तरीके का बेनिफिट दे, किसी तरीके का आपको फ़ायदा हो, लेकिन आगे जाके चीज़ें ख़राब होंगी, कॉम्प्लिकेट होंगी। तो अगेन मैं कहूँगी कि आप अपनी इनोसेंस को कायम रखें और बहुत ही इनोसेंटली चीज़ों को डील करें। जैसे बच्चा होता है ना, जो उसका दिल करता है वो करता है, बहुत ज़्यादा चीज़ों को लॉजिकली एनालाइज नहीं करता, बहुत ज़्यादा you know एक डिप्लोमेटिकली नहीं चलता। तो उस तरीके की एनर्जीज रखने की ज़रूरत है। और देखिए यहाँ पे आप लोगों के लिए लकी कलर इंडिगो है और थर्ड आई चक्रा का कार्ड भी वही चीज़ कहता है कि अपनी इनर वॉइस, अपनी गट फीलिंग को ज़रूर आप सुने, उसको ना इग्नोर करें। एंड जो दिन आप लोगों के लिए इस वीक अच्छा रहेगा वो है सैटरडे। तो ये थी आप लोगों के लिए रीडिंग और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये रीडिंग आपके साथ कितनी कनेक्ट करी, आप कितना रेजोनेट कर पाए।